दोस्तों गर आपको पेट की चर्बी कम करनी है तो सुबह उड़ते ही इन पात चीजों को जरूर से खाएं आपकी पेट की चर्बी एक महिने के अंदर दिरे दिरे पिघलने लगेगी और पेट एकदम पहले जैसा सही हो जाएगा आई ये ग्यानवीड नुस्के का या वीडियो हम शुरू करते ही और कैसे हम पेट की चर्बी को कम कर सकते ही इसके नुस्के जानते ही सबसे पहले तो हम ग्यानवी नुश्के को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेज कर दीजिए और इस वीडियो को शेयर करना हम बिलकुल ना भूले दोस्तों यूँ तो मोटापा कम करना काफे मुश्किल काम है लेकिन जब बात पेट की ठर्वी को कम करने की आती है तो हम जैसे तैसे पेट के फैट को कम करना चाहते हैं लेकिन अगर आप सुबह उड़ते ही इन पांच चीजों को खाते हैं तो आपकी पेट की चर्वी जल्दी से कम हो जाएगी अगर आप हर दिन एक बड़ा चम्मच एपल साइडर वेनेगर रोज सब उटकर अगर पीते हैं तो केवल एक महिने के अंदर यहां पतले हो सकते हैं आप इसका सेवन कैसे करेंगे आपको एक गिलास पानी में एक बढ़ा चम्मच एपल साइडर वेनेगर डालना है इसको आपको खाली पेट पीना है वैसे तो बाजार में कई ब्रांड के आपको एपल सीडर वेनेगर मिलेंगे लेकिन वाउ ब्रांड को काफी सारे लोगों ने पसंद किया है आप वाउ ब्रांड का एपल साइडर वेनेगर यूज कर सकते हैं नमबर दो आप फ्रूट मिल्क शेक पीए फ्रूट मिल्क शेक में देर सारे प्रोशक तत्व होते हैं जिनमें आइरन केल्शियम, पोटिशियम, एंटियोक्सिदेंट तो होते हैं या आपकी पेड की चर्वी को कम करेंगे इसे बनाने के लिए आप एक सेब या फिर नाश पती लें इसमें आपको बेरी या फिर अपनी पसंद की चीजें डाल लेनी है इसमें आप एक छोटा चमच, चिया सीट्स या फिर कद्दू के बीज भी डाल सकते हैं और इसमें 200 मिलिग्राम मलाई निकला दूट डाल दीजिए इसमें आप बड़ा चमच, पिनर बटर मिला दीजिए अब आप इसे इच्छा अनुसार पी सकते हैं नमबर तीन, आप रसी पर कुदे रसी कैसे कुदते हैं आप इमेज के अंदर देखी सकते हैं अगर आपके पास सुबर थोड़ा सा भी समय हैं तो आप उड़ते ही कार्डियो व्यायाम करें कार्डियो व्यायाम बहुत ही आसान होता है अगर आपके पास समय हैं तो 30 मिनट तक आप जरूर से रसी पर कुदे रसी कुदनेशे शरीर में पेट के आसपास की जो भी जमी जर्दी या फिर चर्बी होती है वो कम होने लगती है अगर आप दोस्तों वाकाई में अगर आपने फैसला कर लिया है कि पेट की चर्वी को कम करना ही है तब आप अजवाईन की पत्यों को शामिल कर सकती हैं अपनी डाइट के अंदर अजवाइन के पत्यों के सेवन से पेट की चरबी कम होती है इसमें बहुत कम कैलोरी होती है फाइबर युकत होता है केलचेम और विटामिन सी का इसमें काफी जादा इस्तरोध पया चाता है आप इसका सेवन कर सकते हैं नमबर फाइब, आप खीरे का सेवन कर सकते ही, आप एक प्लेट में खीरा काट कर आप इसको खा सकते ही, यह आपके शरीर में जो भी फेट होता है, जो विशले परदारत होता है, उनको यह काटने का काम करता है, यानि शरीर से बाहर निकालता है, इसके लावा आप तर्बू प्लिकेशन बेल को जरूर दबाए वीडियो को राइक और शेयर करना बिलकुल ना बुलें धन्यवाद